नमस्कार अगर आप प्रधानमंत्री आवास योजना का ओनलाइन आवेधन करना चाहते हैं यानि कि ओनलाइन अप्लाइक करना चाहते हैं तो यहाँ पे मैं पूरा सबसे पहले आपको जिसका भी आवेधन कर रहे हैं उसका आधार काड आपके पास होना चाहिए और घर के सभी सद्दै से जितने भी मेंबर हैं सबका आधार काड आपको अपने पास रखना होगा ठीक है तीसने नमबर पे आपको एक मुवाइल नमबर चाहिए और फिर उसके बाद आपको एक इमेल आईडी चाहिए ठीक है और आपको एक बैंक एकॉंड भी चाहिए यानि कि जि तरह का डॉकॉमेंट्स अपने पास आपको रखना है अगर आपके पास छे डॉकॉमेंट्स है तो आप यहां पर अप्लाई कर सकते हैं बट आपको उसके बाद यह भी चीज आपको सियोर हो जाना चाहिए देखिए यहां पर मैं बता दूँ जो कौन लोग इसका लाब ले अवास पहले से नहीं मिलना चाहिए ठीक है यानि कि अगर आपको पहले से कोई भी सरकारी अवास मिला है तो फिर आप इस योजना के लिए अपलाई नहीं कर सकते हैं और उसके बाद जो में इन्पोर्टन पॉइंट है वो मैं आपको एक बर किलियर कर देता हूँ परिवा यह पूरा प्रोसेस में आपको बता दिया अब मैं आपको ऑनलाइन आवेदन कैसे करना उसका पूरा प्रोसेस आपको करके दिखाता हूँ सबसे पहले आपको p-m-a-y-m-i-s.gov.in यह वाला वेबसाइट के उपर आना है जब आप इस वेबसाइट के उपर आएंगे कुछ इस तरह का इंटरफेस यहां पर देखने को मिलेगा यहां पर एक option आपको देखने को मिलेगा ठीक है 3. यानि कि menu का menu के उपर आप जैसे ही क्लिक करेंगे friend देखिए यहां पर सबसे पहले आपको आपक का अधार number और अधार नाम मांगा जाएगा यानि की अधार number और अधार card जिसके भी नाम से है उसका यहां पर आपको नाम एंटर करना है सुपरेन यहां पर अधार नाम और दोनों डालने के बाद आपको नीच हो चुका है, अब सबसे पहले यहां पे आपको अपनाidores Carbon State सेलक्ट करना है, जिस भी State क है उस State को आप यहां से सेलक्ट करेंगे तो मैंने यहां पर एक State सेलक्ट कर लिया है उसके बाद, Friend यहां पे दिश्टिक सेलेक्ट करना है जो भी आपका डिश्टिक है उसको आप यहां से सेलेक्ट करेंगे उसके बाद यहां पे आपको CT सहर मते के सादे मैंने हुआंसे स्लेक्ट कर ली है तो मैंने यहां से सिलेक्ट कर लिया आप नीचे आपको option देखने को मिलेगा friend area ठीक है area के उपर आपको यहाँ पे automatic select हो जाएगा ठीक है उसके बाद नीचे आपको नाम दिख जाएगा second number पे यहाँ पे आपको option दिख जाएगा father's name उसके बाद आपका बरतमान पता जो भी है तो हम यहाँ पे अपना पूरा यह details एक पर फिल करके आप लोग को फिर clear बता देते हैं सबसे पहले तो आपको अपना नाम एंटर कर देना है ठीक है नाम आप जब यहाँ पे एंटर करेंगे उसके बाद फादर से name का option आएगा ठीक है उसके बाद नीचे आपको आना है नीचे आप जब आएंगे यहाँ पे आप आपको एक काम करना है आपका जो भी माकान नंबर है वो आपको वोटर आइडी कार्ड में दिख जाएगा उसको आप यहाँ पे एंटर करेंगे उसके बाद यहाँ पे ओटोमेटिक यह सारा डेटेल्स मिल जाएगा नीचे जो option आपको मिलेगा फिर आपको मोबाइल नंब करेंगे वोटर आइडी तो वोटर आइडी करेंगे तो हमारे पास pen card है तो मैंने pen card यहाँ पे select कर लिया अब जब आप नीचे आएंगे friend तो यहाँ पे देख सकते हो इसके बाद यहाँ पे आपको यह फूरा details देखने को मिलेगा second number पे आपको यहाँ पे परिवार के सदि इसका विवरन देना है ठीक है यहाँ पे आप select कर लेंगे जो कि कौन कौन है आपके परिवार में यहाँ पे जो भी है उसका पूरा विवरन आप यहाँ पे दे देंगे ठीक है उसके बाद यहाँ से जैसे ही आप इश्कॉल करेंगे friend ठीक है नीचे में आपको लोग को दि एंटर कर देना है ठीक है उसके बाद यहां पे एक बॉक्स मिलेगा इसके उपर आपको टिक करना है और यहां पर जो आपको कैप्चर दिया हुआ है ठीक है मैं एक बार दिखा देता हूं यहां पर आपको एक कैप्चर दिया हुआ है इस कैप्चर को एंटर करने के बाद यह यहां पे आपको जो है यहां पे जो है सेब के उपर किलिक करना है तो फिलाल मैं यहां पे सेब के उपर किलिक नहीं कर सकता हूं क्योंकि मैंने पहले ही अल्रेडी यहां पे अपलाई कर रखा था सो फ्रेंड देखे कुछ इस तरह से आप इहां पर अपलाई कर सकते हैं और अगर आपको कोई दिक्कत आता है ठीक है तो आप हमें फिर से कॉमेंट करके बताइए मैं आपको फिर से एक नया वीडियो बनाके दे दूँगा फ्रेंड तो चलिए मिलते हैं किसी अगले वीडिय कर दो